नमस्कार, Stock Market Investment Course के नेक्स्ट वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज के मैं इस वीडियो में आप लोगों को bonds के बारे में सब कुछ बताने वाला हूं। Bonds kya hota hai, bonds कितने प्रकार का होता है, bonds में किस तरीके से इन्वेस्ट किया जाता है, bonds में इन्वेस्ट करते हैं तो क्या-क्या रिस्क हो सकता है, bonds का रेटिंग कैसे चेक करेंगे, सब कुछ बताने वाला हूं, जिससे कि bonds के बारे में जो भी आपका कंफ्यूजन है वो सारा क्लियर हो जाए। तो चलिए दोस्तों, हम इस वीडियो को करते हैं इसे स्टार्ट। मैं हूं आपका दोस्त Mangesh Kumar, स्वागत है आप सभी लोगों का Mangesh Kumar 2.0 चैनल के एक नए वीडियो में। तो चलिए इस वीडियो को देख ही लेते हैं। आप सभी लोगों को अच्छा तरीके से पता है कि हमारे चैनल पे Stock Market Investment Course चल रहा है। इसी कोर्स का यह हमारा तिरपनवा वीडियो है, एडवांस लेवल का इकतीसवां वीडियो है। पिछले सारे वीडियो को आप बिल्कुल फ्री में देखना चाहते हैं तो लिंक के नीचे डिस्क्रिप्शन में आप जाके देख सकते हैं। अब दोस्तों हम सबसे पहले समझते हैं कि आखिर ये bonds होता क्या है। तो जिस तरीके से हम सभी लोग बैंक जाके, बैंक जाके एफडी कराते हैं, फिक्स डिपॉजिट कराते हैं, वैसे ही bonds भी होता है। हम बैंक वाले को पैसा दे देते हैं, यानी कि बैंक में हम अपना एफडी करा देते हैं, एफडी करा देते हैं तो हमको पाँच से छः परसेंट तक का फिक्स रिटर्न मिल जाता है। वैसे ही अगर हम bonds में इन्वेस्ट कर देते हैं तो हमको सात से नौ परसेंट का फिक्स इंटरेस्ट मिल जाएगा। तो दोस्तों यही होता है bonds. अब bonds की ज़रूरत कैसे पड़ती है और कैसे bonds में इन्वेस्ट होता है, थोड़ा इसको भी हम थोड़ा डिटेल में समझ लेते हैं। देखिए दोस्तों, मान के चलिए एक कंपनी है, एक कंपनी है, उस कंपनी को पैसे की ज़रूरत है, पैसे की ज़रूरत है तो पैसे उसके पास आने के लिए, यानी कि अगर कंपनी को पैसे चाहिए तो वो दो तरीके से पैसे लेके आ सकती है अपनी कंपनी में। सबसे पहले तो उसके पास equity capital होता है। Equity capital का मतलब कि वो अपना शेयर बेचेगी और उसके पास पैसा आएगा, शेयर इशू करके वह equity capital ले सकती है। वो अपना शेयर बेचेगी और शेयर के बदले लोग उसे पैसे देंगे। तो दोस्तों यह हो गया equity capital. दूसरा होता है डेट कैपिटल, यानी कि कंपनी लोन लेती है तो उसके पास डेट कैपिटल आ जाता है, यानी कि कंपनी किसी से लोन ली तो कंपनी के पास पैसा आ गया, अब कंपनी को जो कि उस लोन को चुकाना होगा। तो ज़रूरी नहीं है कि हर बार कंपनी बैंक से ही लोन ले जाके, कंपनी चाहे तो डायरेक्ट पब्लिक से लोन ले सकती है और पब्लिक से लोन लेगी तो इसी को कहा जाता है bonds, यानी कि हम सभी लोग कंपनी को लोन देते हैं तो इसी को bonds कहा जाता है। आसान से भाषा में आपको समझ में आ गया होगा। अब bonds यानी कि कंपनी को आप लोन देते हैं तो उस लोन के बदले कंपनी आपको सात से नौ परसेंट का फिक्स इंटरेस्ट दे देती है। अब आप कहिएगा कि कंपनी को हमसे लोन लेने की क्या ज़रूरत है, वह बैंक से भी तो लोन ले सकती है ना। कंपनी चाहे तो बैंक से भी लोन ले सकती है। अगर कंपनी बैंक से लोन लेने के लिए जाएगी तो कंपनी को 12 से 14 परसेंट तक का इंटरेस्ट देना पड़ेगा। यह कम या ज़्यादा हो सकता है, यह इतना हो सकता है। लेकिन अगर कंपनी हमसे लोन लेती है तो उसे यहाँ पर सात से नौ परसेंट का ही इंटरेस्ट देना पड़ रहा है। तो देखिए यहाँ पर जो कंपनी है वो बैंक से लोन नहीं लेती है तो उसको इंटरेस्ट कम देना पड़ रहा है। अगर हम बैंक में एफडी करते हैं तो भैया हमको पाँच से छः परसेंट का इंटरेस्ट मिलता है, तो हमको भी यहाँ पर फ़ायदा हो गया और कंपनी को भी यहाँ पर फ़ायदा हो गया, बैंक को यहाँ पर कंपनी छोड़ देती है। तो भैया यही होता है जो कि bonds का फ़ायदा। तो यह तो आपको पता चल गया और bonds के बारे में यह भी आपको क्लियर हो गया। तो यहाँ तक हमारा क्लियर हो गया। तो अब आइए हम समझते हैं कि आखिर कंपनी किस तरीका से डेट उठाती है, यानी कि bonds प्राप्त करती है। सबसे पहले तो मान के चलिए कंपनी को चाहिए कि देखिए इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख करोड़ दस करोड़, कंपनी को अगर दस करोड़ का डेट चाहिए तो वह अपना bonds इशू करेगी। Bonds इशू करेगी तो एक bonds का कीमत धर लेते हैं कि भैया एक हज़ार रुपये हो जाएगा, एक bonds का कीमत एक हज़ार रुपये। तो इसके हिसाब से कितना bonds कंपनी को इशू करना होगा, एक लाख bonds, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, एक लाख bonds. अगर एक लाख में दस हजार से गुना, सॉरी एक लाख में एक हज़ार से गुना कीजिएगा तो यहाँ पर दस करोड़ निकल के आ जाएगा। तो दस करोड़ निकल के आ जाएगा तो कंपनी को एक हज़ार का bonds एक लाख इशू करना पड़ेगा। तो यह तो आपको पता चल गया। तो इसके हिसाब से कंपनी का जो bonds होगा तो bonds का फेस वैल्यू एक हज़ार रुपये हो जाएगा, एक हज़ार हो जाएगा। तो दोस्तों यह तो फेस वैल्यू हमको पता चल गया कि एक हज़ार कंपनी के bonds का फेस वैल्यू हो जाएगा। अब आते हैं दूसरा coupon rate. Coupon rate simple सा होता है, कंपनी जो आपको इंटरेस्ट देगी वह फिक्स रहता है कि उतना इंटरेस्ट आपको मिलेगा ही मिलेगा, वह फिक्स हो जाता है। वह छः परसेंट मिले, सात परसेंट मिले, आठ परसेंट मिले, नौ परसेंट मिले, वह फिक्स हो जाता है। ऐसे तो सात से ऊपर ही रहता है। तो जो कंपनी इंटरेस्ट देगी आपको वही होता है कूपन रेट, जो कि यहाँ पर मैं लिख दिया हूँ। तो यह आपको पता चल गया। तो एक हज़ार के फेस वैल्यू पर आठ परसेंट का कूपन रेट, मान के चलिए कंपनी जो कि प्रॉमिस करती है कि हम आठ परसेंट का इंटरेस्ट देंगे, आठ परसेंट का इंटरेस्ट देंगे, तो हज़ार रुपये का फेस वैल्यू हो जाएगा और आठ परसेंट का कूपन रेट हो जाएगा। तो यह भी आपका क्लियर। अब दोस्तों कंपनी कहती है कि हम आपसे पैसा पाँच साल के लिए ले रहे हैं, तो लोन पीरियड हो जाएगा फाइव ईयर का, यह भी आपका क्लियर। अब जो हमारा bonds है यह पाँच साल में मैच्योर होगा, क्योंकि पाँच साल के लिए कंपनी पैसा लिए तो पाँच साल में हमारा bonds मैच्योर हो जाएगा। तो यह आपको पता चल गया। तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा कि आखिर bonds होता क्या है। तो अब दोस्तों हम थोड़ा जान लेते हैं bonds के रेटिंग के बारे में, आखिर हमें कैसे bonds में इन्वेस्ट करना है जिससे कि आगे चल के हमको परेशानी ना हो और हमारा पैसा न डूबे। तो चलिए अब वो भी हम समझ लेते हैं। चलिए अब हम समझते हैं credit rating को। देखिए, कुछ क्रेडिट रेटिंग एजेंसियां है जो उस कंपनी के प्रॉफिटेबिलिटी, बैलेंस शीट और कैश फ्लो को देख के रेटिंग देती है उस bonds का, जिस कंपनी का वो bonds है उस कंपनी के यहाँ पर profitability, balance sheet, cash flow को देखती है, उसके बाद रेटिंग देती है। यहाँ पर सिंपल सा फंडा है, जितना ज़्यादा रेटिंग उतना ही अच्छा वो आपके लिए है। कौन सा आपके लिए बेस्ट है वह मैं स्क्रीन पे स्क्रीनशॉट एक शो कर देता हूँ। इसमें जितना नीचे आप जाइएगा उतना ज़्यादा आपको रिटर्न मिलेगा, लेकिन उतना ही ज़्यादा आपका रिस्क भी बढ़ जाएगा। तो दोस्तों मैं आपसे कहूँगा कि आप ट्रिपल ए, तीन ए रेटिंग में ही इन्वेस्ट करें। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आपको फिक्स रिटर्न मिल जाएगा। ऊपर से दोस्तों हम यहाँ पर bonds में इसलिए इन्वेस्ट करना है क्योंकि भैया हमको रिस्क नहीं लेना है, रिस्क नहीं लेना है इसलिए हम bonds में इन्वेस्ट कर रहे हैं। और इसमें जितना नीचे हम जाएंगे उतना ही ज़्यादा रिस्क बढ़ जाएगा। तो इसलिए ट्रिपल ए रेटिंग में ही आपको इन्वेस्ट करना है, यही सबसे बेस्ट आपके लिए है और इसी में आपको इन्वेस्ट करना है। यह दोस्तों आप कान खोल के सुन लीजिए, अगर आप यहाँ पर जितना नीचे जाएगा उतना ही आपके लिए खतरनाक हो जाएगा। तो ट्रिपल ए रेटिंग में ही आपको इन्वेस्ट करना है। अब कुछ रेटिंग देने वाली एजेंसियां हैं जैसे कि इकरा, क्रिसिल, केयर रेटिंग, इन कंपनियों के ऊपर आप भरोसा कर सकते हैं, इन एजेंसियों के ऊपर आप भरोसा कर सकते हैं और इनके रेटिंग को देख के आप उस bonds में जो कि अपना पैसा डाल सकते हैं, उस bonds में इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो यह तो भैया आपका हो गया और यह आपको समझ में आ भी गया। अब दोस्तों हम नेक्स्ट आते हैं सिक्योर और अनसिक्योर bonds के बारे में। सिक्योर bonds जिसके पीछे कोलेट्रल रखा हो वह सिक्योर bonds होता है। वैसे ही अनसिक्योर जिसके पीछे कोलेट्रल नहीं रखा हो वह अनसिक्योर होता है। अब दोस्तों आप कहिएगा यह कोलेट्रल क्या होता है?
तो दोस्तों जैसे कि हम सभी लोग जब बैंक से लोन लेने के लिए जाते हैं तो बैंक हमसे कुछ गिरवी रखने के लिए बोलता है, उसी को कोलेटरल बोला जाता है। तो दोस्तों वैसे ही जब Bonds इशू होता है तो Bonds भी यहाँ पर कंपनी जब अपना Bonds इशू करती है तो कंपनी भी कुछ ना कुछ कोलेटरल रखती है, जिससे कि आगे चल के वह Bonds होल्डर का यहाँ पर पैसा न दे सके तो उस कोलेटरल को बेच के Bonds होल्डर को पैसा दिया जा सके। यही होता है कोलेटरल। तो दोस्तों अगर यहाँ पर मैं आपसे बता दूं, जिस भी Bonds में कोलेटरल रखा हो, यानी कि वह Bonds कोलेटरलाइज हो, कोलेटराइज हो, तो दोस्तों आपको उस Bonds को खरीदना है, यानी कि सिक्योर Bonds में ही आपको पैसा लगाना है। ऑन सिक्योर Bonds में आपको पैसा भूल के भी नहीं लगाना है, सिक्योर Bonds में ही आपको पैसा लगाना है, क्योंकि वह कोलेटराइज है, कोलेटरल उसके पीछे रखा गया है। तो यह तो दोस्तों आपको पता चल गया। और दोस्तों मैं आपको बता दूं, कुछ ट्रिपल ए रेटिंग, जैसे कि यहाँ पर बताया ना, ट्रिपल ए रेटिंग में ही आपको इन्वेस्ट करना है, तो कुछ ट्रिपल ए रेटिंग Bonds भी होती है जो कि ऑन सिक्योर्ड होती है, यानी कि उसके पीछे कोई भी कोलेटरल नहीं रखा होता है। तो आपको देख लेना है कि उसके पीछे कोलेटरल है, यानी कि अगर आगे चल के कंपनी अपना जो कि कुछ भी हो, कंपनी के साथ कोई भी दिक्कत हो, अगर वह Bonds होल्डर का जो Bonds लेके रखे हैं, खरीद के रखे हैं, अगर कंपनी के साथ कुछ हो जाता है, कंपनी का दिवालिया निकल जाता है, बैंकक्रप्ट कंपनियां हो जाती है, तो उस कोलेटरल को बेच के जो Bonds होल्डर है उनको पैसा दिया जा सके। तो अगर सिक्योर हो, उसके पीछे कोलेटरल रखा गया हो, ट्रिपल ए रेटिंग हो, तभी आपको उसके अंदर इन्वेस्ट करना है। तो यह तो आपको पता चल गया। अब हम आते हैं Bonds आईपीओ और सेकेंडरी मार्केट के ऊपर। तो दोस्तों जिस तरीका से स्टॉक का आईपीओ आता है, जिसमें आप डायरेक्ट कंपनी से स्टॉक को खरीदते हैं, वैसे ही Bonds का भी आईपीओ आता है, जिसमें आप डायरेक्ट कंपनी से Bonds लेते हैं और उस समय जो आपको Bonds मिलता है वह फेस वैल्यू पे मिलता है। जैसे कि हज़ार रुपये का बताए ना, तो वो फेस वैल्यू पे मिलता है। वहीं अगर आईपीओ क्लोज हो जाता है, आईपीओ बंद हो जाता है और उसी कंपनी का आपको Bonds चाहिए तो सेकेंडरी मार्केट, यानी कि जो Bonds को इन Bonds में इन्वेस्ट करके रखे हैं, Bonds को खरीद के रखे हैं, उनसे आपको खरीदना होगा। और दोस्तों वह आपको फेस वैल्यू पे नहीं मिलेगा, वह आपको ज़्यादा मिल सकता है या कम मिल सकता है, और कम ज़्यादा होगा तो रिटर्न में भी ज़्यादा कम हो जाएगा। तो दोस्तों यही होता है Bonds आईपीओ और सेकेंडरी मार्केट। तो यह तो आपको पता चल गया, फेस वैल्यू पर आपको आईपीओ में ही मिलता है, तो यह तो आपको पता चल गया। अब दोस्तों हम नेक्स्ट आते हैं टाइप ऑफ Bonds, यानी कि Bonds कितने टाइप का होता है। तो देखिए Bonds दो टाइप का होता है, सबसे पहला जी सेक और दूसरा corporate bonds. यह जो corporate bonds होता है ना, corporate bonds, यह प्राइवेट कंपनियों का Bonds होता है, प्राइवेट कंपनियों का Bonds होता है। और जी सेक यानी कि गवर्नमेंट सिक्योरिटीज, यानी कि गवर्नमेंट के द्वारा जो इशू किया जाता है Bonds, हमारी सरकार जो Bonds को इशू करती है उसी को जी सेक कहा जाता है। तो यह आप ध्यान से सुन लीजिए। अब दोस्तों गवर्नमेंट भी तीन प्रकार के Bonds को इशू करती है। और दोस्तों मैं आपसे कहूँगा कि यह जी सेक में ही आपको इन्वेस्ट करना है, इसी के अंदर आप इन्वेस्ट कीजिएगा। गवर्नमेंट के द्वारा जो इशू किया गया Bonds है उसी में आपको इन्वेस्ट करना है। अब दोस्तों गवर्नमेंट जो हमारी है वह तीन प्रकार के Bonds को इशू करती है। सबसे पहला तो सेंट्रल गवर्नमेंट्स का Bonds आता है, सेंट्रल गवर्नमेंट्स का जो कि हमारा यहाँ पर आ जाएगा सबसे पहला सेंट्रल गवर्नमेंट्स का। दूसरा एसडीए, दूसरा आ जाता है हमारा एसडीए यानी कि स्टेट डेवलपमेंट लोन। जो हमारी स्टेट गवर्नमेंट है वह विकास करने के लिए पब्लिक से लोन लेती है, उसी को एसडीएल कहा जाता है, स्टेट डेवलपमेंट लोन। तो यह तो आपको पता चल गया। अब दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूं, यह central government road, central government bonds आपका और यहाँ पर आपका एसडीए, यह सबसे ज़्यादा सिक्योर होता है, यह सबसे ज़्यादा सिक्योर होता है। और जो यहाँ पर आपको इंटरेस्ट प्रोमिस किया जाएगा वह आठ परसेंट आपका किया जाए, आठ परसेंट किया जाए, नौ परसेंट किया जाए, या जितना भी किया जाता है उतना आपको मिलेगा ही मिलेगा इंटरेस्ट, क्योंकि हमारी जो गवर्नमेंट है वह कभी भी यहाँ पर डिफ़ॉल्ट नहीं करेगी, वो कभी भी यहाँ पर कोई भी दिक्कत नहीं करेगी। वह दिक्कत तभी होगा जब हमारी गवर्नमेंट में कुछ होगा, और जब भैया गवर्नमेंट यहाँ पर डूब जाएगा, हमारा सरकार ही डूब जाएगी, तब भैया हम कहाँ गए, पूरा यहाँ पर Stock Market ही डूब जाएगा, हर चीज़ डूब जाएगा, इकोनॉमी ही डूब जाएगा। तो इसीलिए यह सबसे सिक्योर होता है, यह आपका एस डी एल और सेंट्रल Government bonds. उसके बाद आ जाता है यहाँ पर, जैसे कि गवर्नमेंट के द्वारा तीन बताए ना, तो एक तो आपका सेंट्रल Government bonds हो जाएगा और आपका दूसरा एस डी एल हो जाएगा, और तीसरा आ जाता है पी एस यू यानी कि पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग। अब दोस्तों ये जो पी एस यू है ना, यह पब्लिक सेक्टर यहाँ पर अंडरटेकिंग होता है, यानी कि गवर्नमेंट जिस कंपनी को चलाती है उसी को पीएसयू कंपनी कहा जाता है। आपको हम पहले भी बता चुके हैं। तो गवर्नमेंट जिस कंपनी को चलाती है वह पीएसयू कंपनी होता है, तो उनका bonds आता है। गवर्नमेंट गवर्नमेंट जो कंपनी है, हमारे देश की जो सरकारी कंपनी है, उनका जो bonds आता है तो वह पीएसयू Bonds होता है। यह आप जान लीजिए, इसका फुल फॉर्म होता है पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग। और दोस्तों यह गवर्नमेंट की कंपनी होती है तो यह भी सिक्योर होता है। तो दोस्तों यह ध्यान रखिएगा, यह भी सिक्योर होता है, इसी के जैसा यह भी सिक्योर होता है, लेकिन यह दो सबसे ज़्यादा सिक्योर होता है, यह भी सिक्योर होता है, इसमें भी आपको इन्वेस्ट करना है। अब हम आते हैं corporate bonds के ऊपर। यह प्राइवेट कंपनियां होती हैं, प्राइवेट कंपनियों का जो bonds आता है वह होता है आपका, जैसे कि रिलायंस का bonds आएगा तो वह corporate bonds हो जाएगा। तो दोस्तों देखिए, जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं जैसे कि रिलायंस, टाटा, बिरला, यहाँ पर बजाज, इन लोगों का जब bonds आए तो उसमें आप इन्वेस्ट कर सकते हैं, इनके bonds में आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। जो बड़ी बड़ी महारथी कंपनियां हैं, जो हमारे देश की सबसे बड़ी कंपनी है, तो वह आपका corporate bonds हो जाएगा प्राइवेट कंपनी वाला, और सरकारी वाला आपका पीएसयू हो जाएगा। और अगर आप हमारे गवर्नमेंट को लोन देते हैं, जैसे कि सेंट्रल गवर्नमेंट हो जाए या हमारी स्टेट गवर्नमेंट हो जाए, तो इनको लोन देते हैं तो पहला आपका सेंट्रल वाला हो जाएगा और दूसरा एसडीएल वाला हो जाएगा। तो यहाँ तक भी आपका क्लियर हो गया। तो अब दोस्तों हम थोड़ा आगे चलते हैं और आगे हमारा आ जाता है रिस्क इन Bonds, यानी कि रिस्क क्या क्या है Bonds में, तो इसको भी हम समझ लेते हैं। ये अब हम समझते हैं कि रिस्क क्या है Bonds में। तो Bonds में तीन रिस्क आपको देखने के लिए मिल जाएगा। सबसे पहला आपको क्रेडिट रिस्क। देखिए, अगर कंपनी अपने आप को बैंकरप्ट घोषित कर दे तो आपका पैसा भी वापस नहीं मिलेगा। तो इसलिए यहाँ पर क्रेडिट रिस्क है, आपको पैसा नहीं मिल सकता है अगर कंपनी बैंकरप्ट घोषित कर दे। अगर आप सरकारी कंपनी में इन्वेस्ट करते हैं या गवर्नमेंट को लोन देते हैं तो यह कभी भी बंद नहीं होगा और सरकार कभी नहीं डूबेगी। तो इसलिए मैं कहूँगा ट्रिपल ए रेटिंग में ही आप इन्वेस्ट करें और हो सके तो सरकार को ही लोन दे। तो यह आपका पहला रिस्क हो जाएगा। दूसरा, इंटरेस्ट रेट का रिस्क आपको हो सकता है। महंगाई की वजह से आरबीआई इंटरेस्ट रेट को, इंटरेस्ट रेट जो महंगाई है तो इसे कम या ज़्यादा करती रहती है, जिसके वजह से Bonds का भी इंटरेस्ट रेट कभी बढ़ता है कभी घटता है। जैसे वहाँ पर होगा वैसे यहाँ पर होगा, तो इसके वजह से यहाँ पर भी हो सकता है, तो यह इंटरेस्ट रेट का भी आपको रिस्क देखने के लिए मिल सकता है। और दोस्तों तीसरा जो है वह है लिक्विडिटी का रिस्क। देखिए कि दोस्तों यहाँ पर लिख दिया हूँ, मान लेते हैं आप जो bonds में इन्वेस्ट किए हैं, जिस bonds को आप खरीद के रखे हैं, वह उस bonds का मैच्योरिटी पीरियड यानी कि आठ साल में वह हमारा bonds मैच्योर होगा। तो आठ साल में वह आपका bonds मैच्योर होगा, लेकिन तीन साल बाद आपको पैसे की ज़रूरत पड़ जाता है। तीन साल बाद आपको पैसे की ज़रूरत पड़ जाता है तो आप अपने bonds को सेल करना चाहते हैं। अब सेल करने के लिए जाते हैं तो वहाँ पर कोई खरीदने वाला ही नहीं होता है। आप तो खरीद लिए, अब आपको बेचना है तो कोई खरीदने वाला ही नहीं है, तो कोई खरीदने वाला नहीं है तो आप बेचिएगा कैसे? तो इसलिए यहाँ पर लिक्विडिटी का भी रिस्क होता है, कोई आपका खरीदने वाला भी नहीं होता है, तो इसका भी रिस्क हो सकता है। अगर लिक्विडिटी का रिस्क आ जाएगा, कोई खरीदने नहीं वाला नहीं होगा, तो मान लिया है आप आठ साल तक उस वह आपका जो bonds है वह आठ साल में मैच्योर होगा, तो आठ साल तक आपको वेट करना पड़ेगा, तभी जाके आपका यह जो bonds है वह सेल कर पाइएगा, तभी आपका पैसा निकल पाएगा। तो यह तीन रिस्क होता है जो कि हम आपको समझा दिए। अब दोस्तों हम देखते हैं bonds में इन्वेस्ट आप कैसे कर सकते हैं, bonds में इन्वेस्ट कैसे करेंगे हम या आप। तो देखिए, अगर आप प्राइवेट में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, प्राइवेट bonds जैसे कि corporate bonds के बारे में बताए थे, तो आपके लिए कुछ प्लेटफॉर्म है जिसमें आपका गोल्डन पाई हो जाएगा, मिंट वेल्थ हो जाएगा, फिक्स इनकम डॉट कॉम हो जाएगा। काफ़ी ज़्यादा यह प्रचलित है fix income dot com, fixed income dot com कहा जाता है, लेकिन फिक्स इनकम डॉट कॉम भी अब लिखिएगा तो आपको मिल जाएगा। तो यह प्लेटफॉर्म है जिसमें आप अच्छा तरीके से इन्वेस्ट कर सकते हैं। अगर हम गवर्नमेंट की बात करें, बार बार गवर्नमेंट के ऊपर मैं प्रेशर दे रहा हूँ, गवर्नमेंट में ही आप इन्वेस्ट कीजिएगा। गवर्नमेंट्स की बात करें तो आरबीआई लॉन्च किया है अपना आरबीआई रिटेल डायरेक्ट नाम से अपना प्लेटफॉर्म, जहाँ पे आप Government bonds में इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों यह भी आपको पता चल गया। अब आते हैं हम bonds की कुछ टिप्स के ऊपर, क्या-क्या हमको ध्यान रखना है। सबसे पहले आप credit rating चेक कर लीजिए, bonds का ट्रिपल ए होना चाहिए और आपका जो ट्रिपल ए रहेगा और दोस्तों कोलेटराइज भी होना चाहिए। तो credit rating चेक कर लीजिए, जैसे कि ट्रिपल ए रेटिंग होना चाहिए, या आपको मैं यहाँ पर लिख दिया हूँ ट्रिपल ए रेटिंग ही खरीदे। Bonds में रिस्क मत लीजिए, क्योंकि भैया रिस्क ही आपको लेना है तो डायरेक्ट आप Share market में इन्वेस्ट कीजिए, bonds में रिस्क मत लीजिए, आप सेफ साइड ही पकड़ के चलिए, जो आपको फिक्स मिल रहा है उतना ही का आप ध्यान रखिए। इसलिए गवर्नमेंट को दीजिए, नहीं तो पीएसयू कंपनी को दीजिए। तो आप bonds में रिस्क मत लीजिए, अपने capital प्रोटेक्शन पर ध्यान दीजिए, आप अपने पैसे के ऊपर ध्यान दीजिए, सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। उसके बाद अब हम बात करते हैं चूसिंग Bonds, यानी कि हम अपने लिए Bonds कैसे चूज़ करेंगे। तो देखिए, बड़े ग्रुप के ही Bonds में आप इन्वेस्ट कीजिए। बड़ी कंपनियां, जो बड़ी कंपनियां वो कभी भी बैंकरप्ट नहीं होगी। जैसे कि टाटा, टाटा पता है आपको टाटा ग्रुप के बारे में। उसके बाद हमारा बिरला, बिरला के बारे में भी आपको पता है। रिलायंस आपको अच्छा तरीके से पता है, बजाज। यह जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, बड़ी ग्रुप है, तो यह आपके लिए बेस्ट रहेगा। बड़े ग्रुप को ही पकड़ के चलिए। उसके बाद चेक कीजिए Bonds का कोलेटराइज, यानी कि Bonds कोलेटराइज होना चाहिए, Bonds के पीछे कोलेटरल रखा होना चाहिए, यह आपको चेक कर लेना है। उसके बाद Bonds का सीनियरिटी भी आपको चेक कर लेना है, जैसे कि governments, creditors, bonds holder, share holder, जिससे कि आगे कोई दिक्कत हो तो यहाँ पर Bonds होल्डर का नाम होना ज़रूरी है, जिससे कि भैया आगे चल के कोई दिक्कत ना हो। दिक्कत होता है तो आपको पैसा मिल पाए, यह भी आपको देख के चलना है। अब उन्हीं Bonds में पैसा लगाएं जिन्हें आप मैच्योरिटी तक होल्ड कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए पाँच साल में वह हमारा Bonds मैच्योर होगा, पाँच साल तक हमारा यहाँ पर जो कंपनी है वो हमसे पाँच साल के लिए पैसा लिए है, तो पाँच साल तक आप होल्ड कर सकते हैं, तभी उस Bonds को खरीदिए, नहीं तो भाई रहने दीजिए, आप अपने पास ही पैसा रखिए, यही बढ़िया रहेगा। उसके बाद Bonds खरीदने से पहले कंपनी का फंडामेंटल ज़रूर से देख ले। फंडामेंटल में सबसे ज़्यादा ज़रूरी profit after tax, free cash flow और डेट टू equity रेशियो, यह जरूर से आपको देख लेना है। अगर ये सही है, फंडामेंटल वाला मैं वीडियो बना दिया हूँ, लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में, आप जाके देख सकते हैं। अगर यह तीनों सही है तभी जाके आपको इन्वेस्ट करना है। उसके बाद उसी कंपनी का आपको Bonds लेना है जो Stock Market में लिस्ट हो। अगर कोई ऐसी कंपनी है जो Stock Market में लिस्ट नहीं है तो भैया उस कंपनी के Bonds को आप इग्नोर कीजिए, जो लिस्ट है उसी कंपनी के Bonds को आप खरीदने की कोशिश कीजिए। उसके बाद credit rating को ज़रूर से आपको देखना है। कहाँ पे देखिएगा तो आप इक्रा, क्रिसिल, केयर रेटिंग, इनके ऊपर, इन एजेंसियों के ऊपर भरोसा कर सकते हैं और इनके रेटिंग को देख के आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। और ऐसे भी मैं यहाँ पर आपको शो कर दिया हूँ। तो चलिए हाल फिलहाल इस वीडियो में इतना ही था। Bonds के बारे में मैं सब कुछ आपको बता दिया हूँ। कैसा लगा वीडियो कमेंट करके बताइए। अगर कुछ छूट गया है Bonds में कैसे इन्वेस्ट करते हैं अगर आप लोग कहिएगा तो भैया मैं अलग से वीडियो बना दूंगा। चलिए हाल फिलहाल इस वीडियो में इतना ही था। अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय।